हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे और तैयारी आप लोगों की अच्छी चली रही होगी। साथ ही साथ उस तैयारी को और अच्छा बनाने के लिए आज हम करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके साइंस के हैं। तो उसी के लिए सभी बच्चों को बेस्ट ऑफ लक और साथ ही ध्यान से समझिए क्वेश्चन कितने आप लोगों को मुझसे पहले आते थे कमेंट बॉक्स में बताना, और जिसको इसकी पीडीएफ चाहिए वीडियो के लास्ट में मैं आपको अपना नंबर दे दूंगा, वहां से आप इसकी पीडीएफ भी ले सकते हो। तो चलिए best of luck once again, अच्छे से आंसर दीजिएगा समझकर, और जिनको याद नहीं है वो याद कर लीजिएगा क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार पेपर में आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम को गवाए। और शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि आने वाले सारे अपडेट आप तक पहुंचते रहेंगे। Good. Highest percentage of air consist of, सबसे ज्यादा एयर में क्या होता है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन और ऑर्गन। तो सबसे बच्चे जो है इसका राइट आंसर देंगे नाइट्रोजन। सबसे ज्यादा नाइट्रोजन होती है 78%। The Taj Mahal is being affected by, Taj Mahal का असर सबसे ज्यादा किसके हो, किसकी वजह से हो रहा है? नॉइस पोल्यूशन, एयर, वाटर या फिर नन ऑफ दीज। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा आपका एयर पोल्यूशन, वायु प्रदूषण। बहुत सारे बच्चे वाटर पे लगा देंगे लेकिन गलत हो जाएगा क्योंकि जो ताजमहल है ना उस पर असर होता है हमारा एसिड रेन का, जो अम्लीय वर्षा होती है। और वो वर्षा कब होती है? जब हवा का जो पोल्यूशन है ऊपर जाता है पानी के साथ घुलकर वो अम्ल बना लेता है, एसिड बना लेता है, तब जाकर ये इफेक्टेड हो जाता है। अगला है most populated river in the world is, सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड, पॉल्यूटेड सॉरी, सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड जो यानी कि सबसे ज्यादा गंदी है, प्रदूषित नदी है, वो कौन सी है? तो बच्चों काफी शर्म की बात है, हम इंडिया में रहते हैं उसके बाद भी जो हमारी सबसे प्रदूषित नदी है वो गंगा का नाम उसमें आ रहा है, option number D. Air pollution causes by, air pollution जो है किसकी वजह से होता है? Global warming, respiratory system, soil erosion या फिर नन ऑफ दीज। तो भाई एयर पोल्यूशन से क्या होता है? सबसे ज्यादा बिगड़ती है रिस्पायरेटरी सिस्टम, सांस की समस्याएं जो है इससे आ जाती हैं। Green house gas is, green house gas कौन सी है? नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, मीथेन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। तो सही आपका आंसर है carbon dioxide. Green house gas जो है हम कार्बन डाइऑक्साइड को बोलते हैं। The present of, the percentage of nitrogen is, nitrogen का परसेंटेज कितना है? तो नाइट्रोजन अभी मैंने बताया था 78%। What causes pollution, pollution किस कारण से होता है? Human activities, trees, both of these या फिर नन ऑफ दीज। तो सेवन का राइट आंसर है प्रदूषण का केवल और केवल एक कारण है ह्यूमन एक्टिविटी, ये जो इंसानों की गतिविधियां हैं इसी की वजह से प्रदूषण बढ़ता है। अगला प्रश्न है सीएनजी इज ए, सीएनजी क्या है? Polluted fuel, clean fuel, harmful fuel या फिर नन ऑफ दीज। तो सीएनजी जो है एक वो क्लीन फ्यूल है, 8 का आपका B right answer. Pollution of water is responsible for, पानी का जो प्रदूषण होता है वो किसकी वजह से होता है? Oil refinery, paper factory, sugar mills या ऑल ऑफ दीज। तो सही बताऊं तो आपको जो ये वाटर पोल्यूशन है ये जो है इन सभी की वजह से होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर।
Chlorofluorocarbon is used in, chlorofluorocarbon जो है उसका किसमें यूज किया जाता है, जो काफी हार्मफुल है हमारी ओजोन गैस के लिए भी। तो उसका राइट आंसर है आपका रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर, परफ्यूम। तो इसका सही आंसर है डी, ये इन सभी में यूज किया जाता है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट आपका which substance give heat and light after combustion, वो कौन सा पदार्थ है, कौन सा पदार्थ है जो जलने के बाद उष्मा और प्रकाश देता है? क्या वो फ्लेम है, फ्यूल है, कंब्यूशन है या फिर नन ऑफ these. तो फर्स्ट का आपका राइट आंसर है फ्यूल। ईंधन जो होता है वो जलने के बाद गर्मी और ऊर्जा उष्मा देता है। Like fuel the sun also provide heat and light, process taking place in the sun is called. ईंधन की तरह सूरज भी उष्मा है प्रदान करता है। सूरज में होने वाली प्रक्रिया क्या कहलाती है? Most important question है भाई ये। Combustion, nuclear burning, all of these. तो सेकंड का आपका राइट आंसर होगा, उसको हम न्यूक्लियर प्रोसेस बोलते हैं, परमाणु प्रक्रिया। नेक्स्ट आपका कोल्स बर्न विद, कोल्स जलता है फ्लेम के साथ, only glow, both flame and glow या फिर नन ऑफ these. तो कोयला तो आपने जलते हुए देखा ही होगा। तो कोयला जो है केवल ग्लो के साथ जलता है, हल्का हल्का जलता रहता है। Burning of charcoal is closed room will produce, जब हम चारकोल को जलाते हैं तो वो क्या प्रोड्यूस करता है? Carbon dioxide, nitrogen dioxide, carbon monoxide या फिर ऑल ऑफ these. तो फोर्थ का सही आंसर है आपका बच्चों, वो कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस करता है। आपने सुना होगा ना, सर्दियों में बहुत सारे लोग तापने के लिए घर के अंदर अंगीठी जला लेते हैं और जब सुबह ही पता चलता है कि उनकी डेथ हो चुकी है, तो वो इसका यही कारण है कि कार्बन मोनोऑक्साइड धीरे धीरे बन जाती है, ऑक्सीजन खत्म हो जाती है, जिसकी वजह से वो मर जाते हैं। नेक्स्ट है आपका the substance which have very low ignition temperature, वो कौन सा सब्सटेंस है जो जिसका इग्निशन टेम्परेचर बहुत ही लो होता है। इग्निशन टेम्परेचर क्या बोलते हैं इसको? ज्वलन ताप बोलते हैं। मतलब किसी चीज को जलाने के लिए जो टेम्परेचर शुरुआत में जरूरत पड़ती है उसको इग्निशन टेम्परेचर कहते हैं। जैसे कि लकड़ी है, उसको हल्की सी आग, आग दोगे तो वो नहीं जलेगी, थोड़ी देर बाद गर्म होकर वो जलना शुरू हो जाती है। तो उसी टेम्परेचर को, जिस टेम्परेचर पर कोई भी सब्सटेंस जलना शुरू होता है उसको इग्निशन टेम्परेचर बोलते हैं। तो किसका होता है? Catch fire easily, will not catch fire, catch fire after some time या फिर नन ऑफ these. तो जिसका very low, low ignition temperature होगा तो वो बहुत जल्दी से आग पकड़ लेगा, कैच फायर इजीली, आसानी से आग पकड़ लेगा। C N G and P N G are example of, C N G और sorry C N G and L P G जो है किसके एग्जाम्पल हैं? Solid fuel, liquid fuel, gas, gaseous fuel या फिर they are not fuels, ये फ्यूल ही नहीं है। तो उसका सही आंसर है कि ये जो है गैसीय ईंधन है। कैसे है ये? गैसीय ईंधन। घर में C P L P G use होती है, वो गैस की फॉर्म में आती है सिलेंडर में।
Ignition temperature is, ignition temperature is lowest temperature that catch fire, higher temperature that catch fire, any temperature या फिर नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो सेवन का राइट आंसर है वो टेम्परेचर जिस पर कोई ईंधन आ, ईंधन आग पकड़ लेता है उसको हम इग्निशन टेम्परेचर बोलते हैं। तो सेवन का एक आप ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। एट, कंब्यूशन इज, कंब्यूशन क्या होता है? तो केमिकल प्रोसेस है, physical, both of these process, none of these process. तो एट का सही आंसर है ये केमिकल प्रोसेस है। केमिकल प्रोसेस यानी की प्रक्रिया वो होती है जिसमें कोई एक चीज जो प्रोडक्ट में बदल जाए फिर से उसको दोबारा से पुनः बनाया नहीं जा सकता, अगेन उसको क्रिएट नहीं किया जा सकता। जैसे लकड़ी को हमने जलाया और लकड़ी से जो है क्या बनी, एसिड, राख बन गई, तो राख से लकड़ी नहीं बन सकती, तो ये केमिकल प्रोसेस है। The product of combustion are carbon dioxide and water, oxygen and water, only carbon dioxide, only oxygen. तो जो कंब्यूशन है उसमें क्या क्या लगता है, उसके लिए किसकी जरूरत होती है? तो नाइन्थ का राइट आंसर हो जाएगा क्या बनता है इससे, प्रोडक्ट कंब्यूशन, किसकी जरूरत नहीं, इससे के कंब्यूशन जलने के बाद में हमें क्या मिलता है, तो हमें मिलता है carbon dioxide and water, option number A आपका right answer. There are following zones of flame, flame जो होती है उसकी कितनी जोन्स होती हैं, टू, थ्री, फोर या फिर नन ऑफ these. तो इसका सही आंसर है इसकी थ्री फ्लेम होती है, एक सबसे अंदर होती है, एक बाहर और फिर एक सबसे बाहर वाली। चलिए आगे देखते हैं। Plastic wire is a, plastic wire क्या होता है? तो ये एक इंसुलेटर होता है। क्या होता है? एक insulator. Electroplating is based on, electroplating जो है वो किसके ऊपर आधारित है, हमें ये बताना है। तो इसका सही आंसर होगा आपका केमिकल इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। किसके ऊपर है ये? बिजली के रासायनिक प्रभाव। Adding of common salt digital water make it, जब हम कॉमन सोल्ट उसके अंदर मिला देते हैं तो उसको क्या बना देता है, तो उसको बना देता है एक अच्छा कंडक्टर, उसमें से करंट जो है अच्छे से चलने लगता है। एन इलेक्ट्रोलाइट इज, एक इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? एक मेटल है, एक सोल्यूशन है, एक लिक्विड दैट कंडक्ट करंट या फिर ऑल ऑफ अबाउ। तो फोर्थ का राइट आंसर हो जाएगा एक लिक्विड है जिसके अंदर से करंट फ्लो हो सकता है। Copper wire is a, copper wire क्या होता है? ये एक अच्छा कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का एंड हीट का। Poor conductor are, poor conductor कौन सा है? प्लास्टिक, क्लोथ, वुड या फिर ऑल ऑफ these. तो ये सारे के सारे पुअर कंडक्टर ही हैं। डिजिटल वाटर क्या है? आसुत जल क्या होता है? Poor conductor, good conductor, A and B या फिर नन ऑफ these. तो इसका सही आंसर है ये एक जो है पुअर कंडक्टर होता है। Flow of electron is called, electron के फ्लो को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रोड्स या फिर इलेक्ट्रोलाइट। तो जो इलेक्ट्रॉन बहते हैं तो हम जानते हैं the flow of the rate of the flow of electron known as electric current. तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नाइन्थ का देखिए, इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रिवेंट, इलेक्ट्रोप्लेटिंग से क्या बचता है? करंट, केमिकल इफेक्ट, रस्टिंग या फिर ऑल ऑफ these. तो नाइन्थ का राइट आंसर है आपका इससे रस्टिंग, जंग नहीं आता है। And electric lamp glow due to, electric lamp जो है किसकी वजह से ग्लो करता है? केमिकल इफेक्ट, मैग्नेटिक हीटिंग या फिर नन ऑफ these. तो टेंथ का राइट आंसर है ये हीटिंग इफेक्ट की वजह से ग्लो करता है।